असलाव लेंगों बच्चो बच्चो आज का हमारा जो टॉपिक है हम एक मार्क की जो क्विश्चन आते हैं लीनेर इक्वेशन इन्टू वेरियेपल पर मतलब दो मुतागरी खतीम असावात में 2024 में किस टाइब से क्विश्चन आएंगे हम उसकी प्रैक्टिस करेंगे ताके आपका एक मार्क के जो क्विश्चन इस चैप्टर के पर्फेक्ट हो जाए तो चलो वीडियो को ज्यादा ना ताखीर करते हुए इसको आगे बढ़ाते तो देखिए आपके बच्चों किस किस देंगे यी बार क्वेश्चन घंबर वन और अरेखेंगे खुआ की प्लस कर шkerने में हैं और यह प्लस और यह प्लस दोनों की जमा लेकिएहां पकी फ्लसके 32 एक्स जाके डिवाइड हो जाएंगा तो एक्स जमा वाई बराबर 32 थर्टी टू एक्स प्लस वाइज इकल टू वन तो देखिए हमारा एक मिनिट के अंदर यह अंसर आगया आपका एक मार परफेक्ट हो गया इस उसले कर देखिए आपके समझ में और ऑगह बढ़ते हैं अगले इना वजप्वी यह मालुम करना है कीमत मालुम करना एक्स मालूम करना हो एक ह b coding in से 31 गये तो 5 तो हमारा डायरेक्ली अंसर आगा एकस माइनस वाय बराबर है पांच यह एक मार का कुछ चैना आता है बच्छों हमको ज्यादा वक्त इसको देना नहीं है एक मार का एक ही मिनेट के अंदर सॉल करना है और आए होप ही आपके समझ में होगा इसका स्कीरिंशॉट लिए हम आगे बढ़ते हैं अगला कुछ नहीं है कि हमको फॉर एक्स प्लस फाई हुआ बराबर है 19 19 यह इक्वेशन है इसकी ग्राब बनाने के लिए हमको एक्स की वाईलू 1 दिया एक्स की वाईलू क करने क्या मालूम करना है वाई तो देखिए यह एक मार का कुछ नहीं इसमें एंडेस्टेंडिन यह रखना गिराब नी बनाना है टू डू ड्राब बनाने के लिए गिराब बनाऊ मत बोला अगर आपको आईसा बोला ही ड्राब अबधी एक्वेशन तो तीन मार के लिए य आपको यहां y मालूम करना है तो किस तरह से करना है बच्चों यहां पर 4x plus 5 is equal to 19 यहां पर क्या करना है यहां पर हमको जो है x की value 1 है x की value कितनी है 1 y मालूम करना है तो x कितना रखेंगे आप 1 यहां पर रख दिए 1 plus 5y is equal to 19 यह 4 is 2 1 4 plus 5y is equal to 19 यह 5 उदर जाके minus तो 5y is equal to 90 minus 4 यह 4 उदर जाके minus होगे तो 5y is equal to 15 यह कितना होगा 15 तो y is equal to 15 by 5 5 1 जा 5 5 3 जा 15 तो y is equal to कितना होगे बच्चों 3 हो गया y की value कितनी होगे 3 यह इतने step नहीं भी लिखे आप orally direct भी कर सकते लिए understanding के लिए मैंने आपको बताया हूँ आपको ज्यादा नहीं one minute डेना है one question के लिए एक माल की question के लिए ज्याद ज्यादा one minute और hardly two minutes okay आप देखिए यहाँ पर determinant मालूम करना है आपको डिटर्मान सॉल करना है five into one five okay minus into minus two into minus three okay minus minus plus हो जाएंगा यहाँ पर लेकिन यह दो minus है already यह minus minus क्या होगा plus two three is a six two three is a six लेकिन five में से one गया तो five में six गया तो minus का one तो हमारा determinant आ गया माइनस का one देखिए कैसा five into five five into one five two three is a six minus two था यह minus कड़ गया दो बार minus था है यह cancel हो गया यह minus formula है तो five में से six गया तो minus का one अब देखिए बटें हमको मालूम करना है x और y तो x की value कह रहे थी grammar rule में dx by d मतलब क्या हो जाएंगा dx कितने आपके पास 18 और d कितने आपके पास minus का three three one's a three three six a 18 मतलब minus के six मैं जल्दी इसने समझा रहा है एक मार का question इसमें बहुत जादा हमको solve नहीं करना है और y is equal to क्या हो जाएंगा d y by d अब d y कितने आपके पास minus 12 by d d कितने आपके पास minus के three देखिए minus minus get cancel three one's a three three four's a 12 तो y is equal to कितना हो गया 4 तो यह होगा आपके एक मार का question I hope आपके मैंने एक एक मार के already question cover कर ले हो पहले भी और यह भी अभी मिला कर आपके पास एक आइडिया आगे होंगी कि पहले चैप्टर पर आपको किस तरह से question solve करना है हमने determinant पे solve किया, grammar पे solve किया, linear equation पे solve किया और graph में value दी जाएंगी graph बनाना नहीं है तो I hope आपके पूरा वीडियो समझ में आएगा एक छोटा सा वीडियो है इस series को अगर आप like करेंगे तो हम इसको आगे भी continue करेंगे thank you for watching, मिलते अगले वीडियो